नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की ताज़ा बड़ी खबर आ रही है भारत और साउथ अफ्रीका के दूसरे वनडे मैच को लेकर। हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि भारतीय टीम को पहले वनडे में हार मिली थी। अब भारतीय टीम दूसरा वनडे जीतने के लिए अपनी प्लेइंग इलेवन में बदलाव कर रही है। भारतीय टीम में कौन से दो नए बल्लेबाजों को जगह मिल सकती है, इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले दोस्तों, आपसे थोड़ा सा निवेदन है कि आप एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर दें, क्योंकि दोस्तों लाइक और शेयर करना ही हमारी मेहनत का फल होता है। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच शुक्रवार को दूसरा मुकाबला खेला जाएगा। भारत के लिए ये करो या मरो वाला मुकाबला होने वाला है, क्योंकि पहले वनडे में दक्षिण अफ्रीका ने भारतीय टीम को इकतीस रनों से मात दी थी। ऐसे में अगर इस मुकाबले में भारतीय टीम हारी तो फिर टेस्ट के बाद वनडे सीरीज भी गंवा देगी। इसीलिए भारतीय टीम के लिए सही प्लेइंग इलेवन चुनना बहुत ही जरूरी है। केएल राहुल ने पहला मैच हारने के बाद टीम की दो बड़ी कमजोरियां बताई है। एक मिडिल ओवर में दक्षिणी अफ्रीका के विकेट नहीं निकाल पाना और दूसरा बल्लेबाजी के दौरान मिडिल ऑर्डर का फ्लॉप रहना। दोस्तों, आपको बता दें कि ऐसे में मध्य क्रम में एक बदलाव हो सकता है और सूर्य कुमार यादव को एक बार फिर बल्लेबाजी के तौर पर खिलाया जा सकता है। टीम की बल्लेबाजी फिलहाल कमजोर नजर आ रही है। ऐसे में सूर्य कुमार के आने से मध्य क्रम मजबूत हो सकता है। ऐसे में सवाल है कि उनको किसकी जगह टीम में जगह मिलेगी, तो ऐसा माना जा रहा है कि वेंकटेश अय्यर का पत्ता कट सकता है। हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि चहल और अश्विन के द्वारा कोई अच्छी गेंदबाजी नहीं की गई। इन दोनों में से किसी एक की छुट्टी हो सकती है और उनके स्थान पर मोहम्मद सिराज को टीम में जगह मिल सकती है।